हेलो दोस्तों, hi, welcome to wifistudy live I S P C S. सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरी क्लास में। जैसे कि समय आप लोगों को पता है कि इस टाइम हमारा answer writing का सेशन होता है, तो चलिए answer writing को शुरू करते हैं। बहुत सारे बच्चों के आंसर पेंडिंग है तो उन आंसर को रिव्यू करते हैं। आप लोग डेली बेसिस पर आंसर लिख रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है, और आप और बेहतर लिखेंगे तो और बेहतर आपकी चीज़ें होंगी। मेरे बारे में लगभग सब लोग जानते हैं, कई सालों से आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूँ, पढ़ा रहा हूँ चीज़ों के साथ, ठीक है, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी एंड हिस्ट्री, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दूसरी इंफॉर्मेशन NCERT batch के बारे में है, जो कि आप लोगों को पता है कि चल रहा है। बेस्ट फैकल्टी आप लोगों के आपके फाउंडेशन पर काम करवा रही है। अगर आप लोगों ने अपने फाउंडेशन को बेहतर कर लिया, मजबूत कर लिया, तो आपके लिए आसान हो जाएगा चीज़ों को करना, पढ़ना, समझना। तो आप अपने फाउंडेशन के लिए इस बैच को ज्वाइन जरूर करें। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आप लोगों को पता है कि W S live code use करेंगे तो आप लोगों को अठहत्तर परसेंट डिस्काउंट, सॉरी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और बीस परसेंट डिस्काउंट एक्स्ट्रा मिलता है। तो अब ये बैच छत्तीस सौ रुपये थ्री सिक्स डबल जीरो में आपको मिलता है, पूरा एक साल का एक्सेस, कितनी भी बार आप क्लास को अपने रिव्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो ये छोटी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए थी। अब हम आगे बढ़ते हैं, अपनी क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन पूजा, देख लेते हैं इन्होंने क्या लिखा है आज। विजिबल तो होगा बिल्कुल मेरे हिसाब से, ठीक है, हाँ विजिबल है। De-dollarization is the process of reducing the dominance of the U S dollar in uh, as the main global resource reserve currency. This has been increasingly important in the current global scenario. बढ़िया, ठीक है। Offer some opportunities such as, ठीक है ठीक है। Some countries such as China and Russia have been increasing the <clears throat> their holding gold, euro, yuan so that currency hedge against dollar rise and enhance their monetary sovereignty. ठीक है। China has been expanding expanding the use of yuan its Belt and Road Initiative, one belt and one initiative. बहुत बढ़िया, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपने लिखा है बच्चे, ठीक है। इस तरीके के एग्जाम्पल को हम अगर मेंशन करते हैं तो हमें ये पता चल जाता है कि, यानी कि एग्जामिनर को ये पता चल जाता है कि आपने चीज़ों को करंट के साथ जोड़ने की कोशिश की, तो ये बहुत अच्छा है, गुड। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद चाइना का ही एग्जाम्पल आपने लिया, ठीक है। उसके बाद फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात रखी। Some countries such as Iran, Venezuela have experimented with the crypto currency, ठीक है। India and Kenya have leverage the, ठीक है ठीक है ठीक है। China and India have been calling for the reform of the International Monetary Fund I M F and would World Bank, ठीक है। चलिए ये भी सही लिखा है, ठीक है। और उसके बाद increasing their voting share in influence, ठीक है। De dollarization risk for the global economy, reduce liquidity, increase geopolitical tension, lower demand and value of U S dollar, higher demand of value of the U S dollar. अच्छा, लोअर डिमांड भी होगी और हायर डिमांड भी होगी। Value of the U S dollar, lower demand and value of U S dollar, दोनों चीज़ें मिसमैच हुई हैं।
दोनों चीजें मिसमैच हुई हैं, या तो ये वाला पॉइंट गलत है या ये वाला पॉइंट गलत है। तो आपने अगर उसका नेगेटिव रिस्क को दिखाने की कोशिश की है तो लोअर डिमांड वाला पॉइंट ज़्यादा पहलू है, तो फिर हायर डिमांड वाला पॉइंट कैसे कनेक्ट करेंगे आप? इसका मतलब कहीं ना कहीं इसमें बदलाव की जरूरत है, ठीक है। De dollarization is the <clears throat> not easy और quick task as it involve the complex coordination and cooperation among countries as well as a risk the uh, cost. Therefore, countries should approach de-dollarization with, ठीक है। हाँ देखो, एक वैसे तो आपने क्वेश्चंस के सारे पहलुओं को शामिल किया, एक तो इंडिया वाला पहलू को आपको ज़्यादा अच्छे से फोकस करना था, दूसरा रिसेंटली आप लोगों को पता है कि हमने अपने रुपए में बिजनेस को शुरू किया है, हम रशिया के साथ रुपए में बिजनेस कर रहे हैं, हम दुबई के साथ रुपए में बिजनेस कर रहे हैं, हम ईरान इराक के साथ भी, मतलब ईरान के साथ भी रुपए में ही ऑयल को खरीद रहे हैं, और बहुत सारी जगह हमने रुपए को एक बेहतर करप्सी, एक अल्टरनेट करेंसी के तौर पर इंट्रोड्यूस किया है। तो वो भी एक एग्जांपल है डी डॉलराइजेशन का। वो पॉइंट कहीं ना कहीं मिसिंग है, तो करंट वाला सिनेरियो आपका मिसिंग है, और करंट वाले सिनेरियो को रिप्रेजेंट करना बहुत जरूरी है। जब तक आप करंट वाला सिनेरियो मेंशन नहीं करेंगे इस प्रकार के क्वेश्चंस में, तो आपके क्वेश्चंस हमेशा अधूरा ही दिखाई देगा, ठीक है। तो क्वेश्चंस अच्छा लिखा है, लेकिन मार्क्स की अगर मैं बात करूं तो पंद्रह नंबर का ये मार्क्स था, मेरे हिसाब से छह नंबर आप डिजर्व करती हैं, चालीस प्रतिशत से भी कम है, तो बहुत ज्यादा इसमें सुधार करने की आवश्यकता है, बहुत ज्यादा इसको बेहतर करना जरूरी है, ठीक है। अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं, <clears throat> ठीक है। अगला क्वेश्चंस भी इन्हीं का ही है, ठीक है, डिजिटल इंडिया प्रोग्राम से रिलेटेड है। To enable digital India empowered citizen by the providing them with the access of the digital services and resolution, promote digital literacy and create digital skilled workforce, to promote the use of technology in governance and improve efficiency of transparency। बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, इंट्रो एक परफेक्ट इंट्रो इसको कहा जा सकता है, ठीक है। लेकिन एक चीज जो मिसिंग है कि आ, क्या इस इनिशिएटिव में किसी फैक्चुअल फैक्ट को यानी कि फैक्ट को मेंशन किया जा सकता था? बिल्कुल किया जा सकता था। या India adopt the digital India programme, या इंडिया ने डिजिटल इंडिया प्रोग्राम को अभी रिसेंटली ज्वाइन किया है, लॉन्च किया है, तो उससे बहुत सारी चीजों को मेंशन किया, मतलब किया जा सकता है। Digital India, digital India millions mission was launch, यहां पर इन्होंने बात लिखने की कोशिश की, अगर इसी पॉइंट को वो पहले लिख देती तो और अच्छा लगता, लेकिन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Like Sagarmala, startup India, Bharat net and stand up India, ठीक है, स्टार्टअप इंडिया है, स्टैंड अप कहां से आ गया, ठीक है, okay. Providing digital infrastructure as the source of the utility and every citizen, governance and service of demand, ठीक है, to look after the digital empowerment of every citizen, बढ़िया पॉइंट लिखे हैं, ठीक है, एक्सेप्टेबल है, तारीफ के काबिल है, तो इनको पूरी तरीके से एक्सेप्ट किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद डिजिटल इंडिया एम्स इन्होंने बताया है, I T for job, early harvest programme, Information for all, e Kranti, e governance. Challenges of digital India apart from their various initiative, the <clears throat> daily internet speed, ठीक है, most of the small and medium scale industry has struggled a lot for the adopting the new modern technology, lack of the skilled manpower to look for about one million cyber security expert, ठीक है। और गवर्नमेंट के इनिशिएटिव आपने लिखे हैं, ठीक है। While there have been challenges, the program impact on the economy and the society has been positive and it is expected to continue to play a crucial role in India's growth story. Uh, ठीक है, देखो अच्छा है, हर चीज़ को एक सीक्वेंस में तरीके से दिखाने की कोशिश की गई। पिछले क्वेश्चंस के मुकाबले इसे अच्छे से आपने रिप्रेजेंट किया और एकदम सेंट्रल लेवल पर इस क्वेश्चंस को लिखा है, तो वेरी गुड, नाइस अटेम्प्ट लिखा है जाएगा, मतलब अच्छा है, बेहतर है, ठीक है। मार्क्स की अगर मैं बात करूं तो फिफ्टींथ में से सात नंबर आपको इसमें मेरी तरफ से अलॉट होंगे। फिफ्टी प्रतिशत अभी भी नहीं है, अभी भी और ज़्यादा चीज़ों में सुधार करने की आवश्यकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बे किसका है भैया, नाम लिख दिया करें भाई। निजीकरण से आप क्या समझते हैं? निजीकरण का अभिप्राय निजी क्षेत्र द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम, व्यवसाय आदि पर पूर्ण रूप से आंशिक रूप से स्वामित्व प्राप्त करना, उनका प्रबंधन करना है, ठीक है। आ, सैयद आयशा शायद, है ना, ठीक है। थोड़ा सा राइटिंग पर काम करो। आर्थिक सुधार के अंतर्गत भारत सरकार ने उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्नीस सौ इक्यानवे में निजीकरण की नीति, <clears throat> थोड़ा सा देखो भाई, शब्दों की बनावट पर काम करो, को अपनाई थी, थी नहीं है नहीं थी, ठीक है, जिसके परिणाम स्वरूप भारत का विकास काफी तेजी से होने लगा और इससे निजीकरण से अच्छा खासा आर्थिक विकास हो रहा है, होने लगा, वर्तमान में भी हो रहा है, ठीक है। निजीकरण के फायदे इस प्रकार हैं, उत्पादन एवं उत्पादक क्षमता में वृद्धि होगी, इससे बाजार एवं एक हेल्थ कंपटीशन बनता है, रोजगार पैदा होगा, बहुराष्ट्रीय कंपनी की संख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, जी डी पी, ये ग्राहक सेवाओं को वस्तुओं और मानक के सुधार में। नुकसान, सार्वजनिक क्षेत्र के मुकाबले कर्मचारियों को दी जाने वाली सैलरी कम होगी, क्यों कम होगी पता नहीं है, क्या इंपैक्ट पड़ेगा मुझे बताइएगा इसका, ठीक है। ये रिलेवेंस वाला पॉइंट है। कंपनियों का एकाधिकार के कारण सेवा तथा वस्तुओं की कीमतों में बढ़ना, ठीक है, ये मैं मान सकता हूँ। सामाजिक हित के स्थान पर स्वामित्व हित का महत्व बढ़ेगा, सार्वजनिक हित के उपकरणों की कमी होगी, ठीक है, गरीब वर्ग को और अधिक संघर्ष पड़ेगा, सरकारी रोजगार के अवसर कम हो जाएंगे, जनकल्याण की अनदेखी हो सकती है, ठीक है, बढ़िया। निजीकरण भैया इतना लंबा निष्कर्ष कभी भी नहीं लिखना है, इतना लंबा निष्कर्ष से आपके क्वेश्चंस की ताकत खत्म हो जाएगी। तो इस क्वेश्चंस के कंक्लूजन पार्ट को रिड्यूस करो। बाकी क्वेश्चंस में पहली बार जो आपने चीज़ें लिखने की कोशिश की, पहली बार जो चीज़ें दिखाने की कोशिश की, वो बहुत अच्छी है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा इस पर काम करें, थोड़ा सा इसको चीज़ों को और बेहतर करने की कोशिश करें। अच्छा क्वेश्चंस लिखा है, पहला अटेम्प्ट था सैयद आयशा, मार्क्स नहीं दूंगा, लेकिन अच्छा आपने परफॉर्म किया, केवल कंक्लूजन पर काम करो, इसे कैसे घटाया जा सकता है, ठीक है, बढ़िया, बहुत अच्छा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ, ये किसका सवाल है? ठीक है भाई, नाम लिख दिया करो। निजीकरण से आप क्या समझते हैं, निजीकरण के फायदे और नुकसान। ठीक है, निजीकरण इसका अर्थ है कि निजी क्षेत्र को अधिक भूमिका देने से है जिसके सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका कम हो जाती है। शायद बबली का है। दूसरे शब्दों में इसका अर्थ सरकारी स्वामित्व वाले उद्योग का स्वामित्व या प्रबंधन को खत्म करना है। ठीक है, इसका मतलब यह भी हो सकता है कि पहले सार्वजनिक क्षेत्र के लिए उद्यमियों आरक्षण रद्द कर दिया जाए। ठीक है, सरकारी कंपनी सार्वजनिक कंपनी को दो प्रकार से निजी कंपनियों में परिवर्तित किया जाता है, विनिवेश की विधि द्वारा। ठीक है, निजीकरण को लाने का मकसद वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत को विदेशी कर्ज के मामले में संकट का सामना करना पड़ा। सरकार को अपना विदेशी कर्ज का भुगतान करने की स्थिति नहीं थी। ठीक है, और पेट्रोल आदि आवश्यक वस्तुओं के आयात के लिए सामान्य रूप से रखा गया विदेशी मुद्रा रिजर्व पंद्रह दिनों से ही कम का बचा हुआ था। ठीक है, इस संकट को आवश्यक वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि ने भारत का गहन बना दिया। इन सभी कारणों से भारत में कुछ नीतियां अपनाया और इसमें हमारी विकास और रणनीतियों की संपूर्ण दिशा बदल दी। बढ़िया है भाई, बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा पॉइंट वाइज अपनी बातों को लिखने की कोशिश करो, थोड़ा सा पॉइंट वाइज अपनी चीजों को कहने की कोशिश करो, तो तब और ज्यादा इंपैक्ट आप इस पर क्रिएट कर पाओगे, तब और ज्यादा चीजों को आप समझा पाओगे। ठीक है, थोड़ा सा चीजों में बदलाव हमेशा जरूरी होता है ताकि आप लोग उन चीजों को बेहतर तरीके से रिप्रेजेंट कर सको। ठीक है, ओके। वर्तमान स्थिति उन्नीस सौ इक्यानवे के <clears throat> आर्थिक सुधारों के बाद से ही ये बात बार बार कही जाती थी कि सरकार का काम व्यापार करना नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही ये बात जोर देकर दोहराई। इसलिए अर्थव्यवस्था का पूरी तरीके से सरकार के नियंत्रण में रहना ठीक नहीं है। वर्तमान समय में लोग सरकारी संस्थाओं को अपेक्षा निजी संस्थानों को अधिक महत्व देते हैं और क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में कार्यों की प्राथमिकता दी जाती है। बहुत बढ़िया। निजीकरण के फायदे, लेंथ क्रॉस करिए, सरकारी वित्तीय स्थिति में सुधार, सार्वजनिक क्षेत्र में कार्यभार कम करना, प्रतिस्पर्धात्मक लाना, रणनीति हस्तक्षेप नहीं करती। बहुत बढ़िया भाई, नाम बबली का नहीं है, बबली छोटे क्वेश्चंस लिखती हैं। और जिस बच्चे ने भी ये क्वेश्चंस लिखने की कोशिश की, जिस बच्चे ने भी इस चीज़ को बताने की कोशिश की, ये बहुत बहुत काबिल तारीफ है। ठीक है, तो मतलब इस क्वेश्चंस की जितनी तारीफ की जाए उतना कम है। बहुत अच्छे से उन्होंने इस क्वेश्चंस को बताया। नुकसान क्या लिखे, निजीकरण क्षेत्र केवल और केवल अपने हित के लिए काम करता है, सिर्फ सिर्फ व्यापारिक लाभ कमाना ही निजी क्षेत्र का एकमात्र लक्ष्य होता है। निजीकरण से आप कर्मचारियों के शोषण की व्यवस्था और भी मजबूत होती है। ठीक है, स्कूल प्राइवेट स्कूल फीस सरकारी स्कूलों से जाता है ज़्यादा होती है। सार्वजनिक हॉस्पिटल निजी होने के तारीखों को बेहतर इलाज उपलब्ध नहीं होते। ठीक है, तो उमा का ये क्वेश्चन है। उमा उमा बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। जैसा कि पहला क्वेश्चन है तो एक गुड बेहतरीन अटेम्प्ट मैं इसे कहूंगा। ठीक है, मार्क्स नए बच्चों को नहीं दे रहा हूं क्योंकि अभी उन्हें बहुत ज़्यादा चीज़ों पर काम करना बाकी है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को पढ़ना ज़रूरी है। तो इन्होंने बहुत अच्छे से अपनी चीज़ों को बताने की कोशिश की, बहुत अच्छे से अपनी चीज़ों को इन्होंने लिखने की कोशिश की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव कर लेते हैं भाई। <clears throat> ठीक है, आ, ये क्वेश्चंस किसका है? वैश्वीकरण डॉलरीकरण की घटना, ठीक है, इसे देख लेते हैं भाई। ओके, ठीक है। विश्व अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था से प्राय विश्व के संपूर्ण देशों की अर्थव्यवस्था पर आधारित अर्थव्यवस्था का बोध होता है, ठीक है। इस प्रकार वैश्विक अर्थव्यवस्था को विश्व समाज की अर्थव्यवस्था कह सकते हैं। वैश्वीकरण के चलने वाले कारक डिजिटल क्रांति, ठीक है, ठीक है। वैश्वीकरण की चुनौती, वैश्वीकरण के नियम निर्धारक स्थिति, चुनौती दी गई जो वर्तमान नियमों को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकती है, जिसके आप जिससे संघर्ष हो सकता है, जैसा कि अमेरिकी और चीन के बीच व्यापार युद्धों में देखा गया। सांस्कृतिक अंतर का होना, ठीक है। आ, रोजगार कानूनों की पेचीदा निर्विधियां चुनौतियों का उदाहरण है, लेकिन वैश्वीकरण, पर्यावरण गिरावट, कानूनी अनुपालन स्वाभाविक रूप से व्यापार से जुड़ी हुई है। ये दुनिया भर के देशों के, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। वैश्वीकरण पूरी दुनिया के लिए एक सकारात्मक, बच्चा डी मतलब डॉलराइजेशन पर लिखना था, डी डॉलराइजेशन पर, और आपने पूरा का पूरा क्वेश्चंस लिखा है, किस पर लिखा है? <clears throat> वैश्वीकरण पे, ग्लोबलाइजेशन पे। तो क्वेश्चंस को समझो, क्वेश्चंस क्या कहना चाहता है, और फिर अपने क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करो। देखो आप इस पूरे क्वेश्चंस को देखने की कोशिश करेंगे, इसमें डी डॉलराइजेशन कहीं पर भी एक्सप्लेन नहीं है। इसमें पूरा का पूरा जो क्वेश्चंस है वो डायरेक्टली बात कर रहा है ग्लोबलाइजेशन की, वैश्वीकरण की। इवन कंक्लूजन से ही आप इस बात का पता लगा सकते हैं, कंक्लूजन के ही कंटेक्स्ट में आप इस चीज को, इस क्वेश्चंस को जस्टिफाई कर सकते हैं। तो इसका मतलब इस क्वेश्चंस में आप लोगों को बहुत ज़्यादा चीज़ों में बदलाव करने की आवश्यकता है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को देखने की आवश्यकता है। जब तक आप चीज़ों में बदलाव नहीं करेंगे, क्वेश्चंस की समझ पैदा नहीं करेंगे, क्वेश्चंस क्या पूछना चाहते हैं उसको टारगेट नहीं करेंगे, तब तक आपके क्वेश्चंस में एक अच्छा और बेहतर रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो क्वेश्चंस को समझकर दोबारा लिखना है। ठीक है, <clears throat> सुमेधा आर्या देख लेते हैं। अमेरिका डॉलर लंबे समय से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रमुख मुद्रा रही है, जो वैश्विक आर्थिक परिदृश्य का आकार देता है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान डॉलर का प्रभुत्व शुरू हुआ। उन्नीस सौ चौवालीस में ब्रिटेन वुड समझौता प्राथमिक आरक्षित मुद्रा के रूप में डॉलर की स्थिति को मजबूत हुआ। उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी के दौरान ब्रिटिश पाउंड प्राथमिक आरक्षित मुद्रा थी। दो हज़ार इक्कीस तक वैश्विक मुद्रा भंडार का साठ प्रतिशत से अधिक डॉलर में रखा गया। मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चंस मैंने रिव्यू कर चुका हूं, इस क्वेश्चन को मैंने रिव्यू किया है, लेकिन कोई बात नहीं। जब कोई देश अमेरिकी डॉलर को अपनी घरेलू मुद्रा के साथ विनियम और कानूनी निविदा के माध्यम से रूप मान्यता देना शुरू कर देता है, ठीक है। चुनौतियां क्या हैं? वित्तीय संकट का जोखिम, चुनौतियों से निपटने के उपाय आर बी आई ने, ठीक है ठीक है ठीक है, बढ़िया है, ठीक है। उपाय भी अपने सोने का भंडार को बढ़ाना, ये अच्छा लिखा है इन्होंने, अपनी बातों को बढ़िया तरीके से कहने की कोशिश की। तो जैसा मुझे पता था कि ये क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी रिव्यू कर चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं इसकी दोबारा तारीफ करूंगा। शायद कहीं ना कहीं मेरे पास था वो क्वेश्चन उनका नहीं पहुंचा जो नया वाला था, लेकिन फिर भी इन्होंने इस क्वेश्चन को अच्छा लिखा है, ठीक है। बबली, मैं पहले ही कह रहा था वो किसी और कहता। निजीकरण से आश्चर्य है, ठीक है, कि जिस पर निजी स्वामित्व कंपनी, संस्था या अन्य आ, पर हो और सरकार का कोई हस्तक्षेप ना हो, निजीकरण की श्रेणी में आता है। उन्नीस सौ इक्यानवे की अर्थव्यवस्था, जब भारत की अर्थव्यवस्था कमजोर पड़ रही थी, वह दौर उन्नीस सौ इक्यानवे का था। भारत के पास दो सप्ताह की वैश्विक मुद्रा बची थी। प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव और मनमोहन सिंह ने विश्व बैंक तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा से कोष मदद मांगी तो उन्होंने भारत को उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, भूमंडलीकरण करने को कहा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहां तक उन्होंने अपनी बात बताई। सरकार के बोझ को कम करना, फायदे, अर्थव्यवस्था के अंदर प्रतिस्पर्धी बनाना, निजीकरण की सरकार की पहुंचान विकास करना, वित्तीय स्थिति को सुधारना, ठीक है। निजीकरण की सरकारी दायरा कम होना, कर्मचारियों का स्थिरता, श्रमिकों को कम वेतन संभावना, सरकार का निजीकरण पर नियंत्रण का कम होना जिससे निजी स्वामित्व का अपना मत करना, निजीकरण से सरकार की भूमिका कम नजर आती है। बबली देखो <clears throat> question निजीकरण पे था, लेकिन इसके बीच के पॉइंट अर्थव्यवस्था पर, अर्थव्यवस्था के सुधार पर आ गए। इसका मतलब इस क्वेश्चंस में और ज्यादा सुधार की गुंजाइश थी और बेहतर आपको करने की आवश्यकता थी। तो आप पांच में से एक यानी कि घटा के चार नंबर आपको मैं अपनी तरफ से देता हूं। अब चूंकि आप लोगों के आपके प्रारंभ के क्वेश्चन है तो ये तारीफ के काबिल जरूर है, आप बहुत बहुत बेहतर कर रहे हैं, लेकिन अभी और ज्यादा सुधार करना है। ढाई सौ वर्ड्स पूरे लिखने की कोशिश करो, ढाई सौ वर्ड्स पूरे लिखोगे तभी आपकी चीजें समझ आएंगी, आप चीजों को जान पाएंगे। जाहिद कैसे हो? ठीक है। Most of the anti caste movement took place in Maharashtra and not in Bengal, कहा था लिखने को। While anti caste movement have been taken place across India, ठीक है। Maharashtra witness the significance dominance in the <clears throat> ठीक है। Several factors to contribute these disparity. Maharashtra has a long history of the social reform movement with pioneers like Jyotiba Phule and B R Ambedkar laid the foundation for the ठीक है ठीक है। The dominant of the caste structure in Bengal differ from the Maharashtra with significant pressure of upper caste as different power dynamic. आप ये भी लिख सकते हैं कि आमतौर पर जो बंगाल के आंदोलन थे वो एग्रीकल्चर प्रभावित थे, मतलब एग्रीकल्चर से प्रभावित थे, जबकि महाराष्ट्र में कास्ट जो आंदोलन थे वो ज्यादा हमें दिखाई पड़ते हैं। तो एक सबसे बड़ा कारण यह भी था कि वहां के जो आंदोलन थे वो ज्यादातर जमींदारों के खिलाफ थे और यहां पर हमें जो आंदोलन दिखाई देते हैं वो जातिगत आंदोलन के तौर पर दिखाई देते हैं। Socio political factor, historical context and regional dynamic also influence the trajectory of social movement. Maharashtra anti-caste movement have been fueled by the uh, fueled by the uh, collective consequence uh, consequence of um, ठीक है। Maharashtra social include the significant pressure of the Dalit communities who actively organize themselves against caste-based discrimination. Some anti-caste movement in Maharashtra like Bhim Army, uh, ठीक है, uh, Dalit Pathan, Dalit Panther movement, et cetera. It is crucial to consider these multi ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आप जाहिद, एक तो राइटिंग पर काम करो, स्पीड से क्वेश्चंस को मत लिखो। अगर आप स्पीड से क्वेश्चंस को लिखोगे तो आपकी चीज़ें खराब होंगी, तो स्पीड को घटाओ, थोड़ा सा सोच समझ कर लिखो। क्वेश्चंस के अंदर व्यूज़ अच्छे हैं, लेकिन उन व्यूज़ को किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाए, किस तरीके से उन व्यूज़ को आप और बेहतर कर सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस पर बेहतर तरीके से काम करें। आपकी चीज़ों को बेहतर करने में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप उन चीज़ों को समझकर लिखें जो आप जानते हैं। तो आप कर तो अच्छा रहे हैं, लेकिन और चीज़ों पे काम करना ज़रूरी है। बात समझ में आई एकदम? ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन है? चलिए, मुझे उम्मीद है कि आप और बेहतर तरीके से इन चीज़ों को करने की कोशिश करेंगे और बेहतर तरीके से इन चीज़ों को मेंशन करेंगे। ठीक है, हाँ, मार्क्स की बात करूं तो हमारा ये क्वेश्चन कितने नंबर का था? ओके, मेरे ख्याल से डेढ़ सौ वर्ड्स का ये क्वेश्चन था, डेढ़ सौ वर्ड्स का। और अगर डेढ़ सौ वर्ड्स का क्वेश्चन था तो इसका मतलब क्या होगा, दस नंबर का ये क्वेश्चन है, दस नंबर का, हाँ डेढ़ सौ, दस नंबर का क्वेश्चन है, तो आपको दस नंबर में से साढ़े चार नंबर, अभी और ज़्यादा काम करना इसमें बाकी है। हैंडराइटिंग बहुत बहुत ज़्यादा मायने रखती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, ये किसका क्वेश्चन है भाई? भाई मुझे बता दीजिए, चेक हो गया क्या ये वाला क्वेश्चन? अन्य महत्वपूर्ण प्रभाव, उमंग ऐप, ये चेक हो गया शायद, है ना। बता दिया करें भाई जिसके क्वेश्चन चेक हो जाया करें, ठीक है, ताकि मुझे याद रहे, मुझे याद रहे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं भाई, ये किसका क्वेश्चन है? सागर का। ठीक है, वैश्वीकरण अर्थव्यवस्था में डी डॉलराइजेशन, ठीक है, डी डॉलराइजेशन का तात्पर्य वैश्विक वित्तीय लेन देन से अमेरिका डॉलर के प्रभुत्व को कम करने की प्रक्रिया से ही हाल के वर्षों में डी डॉलरीकरण की प्रवृत्तियां देखी गई हैं। आरक्षित मुद्राओं की विविधता लाई है, अमेरिका डॉलर पर अपनी निर्भरता कम हुई है। भू राजनीतिक तनाव, एग्जाम्पल अपने शत्रु को अमेरिका प्रतिबंध मुक्त व्यापार में बाधाएं उत्पन्न करता है, मुद्रा में उतार चढ़ाव, ठीक है, वैश्विक मुद्राओं का बढ़ता उपयोग, यूरो, येन एंड युआन जैसी वैकल्पिक मुद्राओं का उदय और वैश्विक लेन देन में अमेरिकी डॉलर का एक विकल्प प्रदान करता है। वित्तीय अस्थिरता, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली में डॉलर का प्रभुत्व अन्य देशों की वित्तीय स्थिरता के योगदान कर सकता है क्योंकि वे वित्तीय संकटों के प्रति अधिक संवेदनशील है। विदेशी मुद्रा भंडार विविधता लाएं, ठीक है, घरेलू बाजार विकसित करें, ठीक है, स्थानीय मुद्रा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को प्रोत्साहित करें। और ये भी क्वेश्चन हमारा रिपीट हुआ है, इसका मतलब इस क्वेश्चन में भी उन्होंने इसे मार्क्स इनको मिल चुके हैं, ठीक है, बट कोई बात नहीं, दोबारा आ गया है तो हमने दोबारा भी इसको देख लिया है। ठीक है, श्वेता देख लेते हैं आपने किस तरीके से क्वेश्चंस को लिखने की कोशिश की है। आज के क्वेश्चंस रिपीट क्यों हुए हैं भाई? आप लोग मार्क करके रोज इस तरीके से भेजा करें कि सर जी ये आज का क्वेश्चन है, ये कल का क्वेश्चन है, थोड़ा सा मुझे याद रहे कि आप क्या लिख रहे हैं, क्या लिख नहीं रहे हैं, कौन सा क्वेश्चन भेज रहे हैं, कौन सा क्वेश्चन नहीं भेज रहे हैं। तो इस बात का खास ख्याल रखें, जिन बच्चों के क्वेश्चंस पेंडिंग है सभी बच्चे अपने क्वेश्चंस को पर्सनली मुझे भेज दिया करें और पर्सनली भेजने के साथ साथ मार्क लगा दिया करें, टैग लगा दिया करें कि ये सर ये क्वेश्चंस इस दिन का है, ये क्वेश्चंस इस दिन का है, ताकि मुझे याद रहे कि मैं कौन से क्वेश्चंस को इंपोर्ट कर रहा हूँ।
ठीक है। Privatization, the transfer of the business property public sector from public to private sector, this term is called privatization. It's been running in since nineteen ninety one. ठीक है, नाइनटीन नाइंटी वन में जॉब्स, बैंक, अच्छा education, school, college, health, hospital, bank and jobs. मुझे इस डायग्राम का मतलब समझ नहीं आया श्वेता, तो इस डायग्राम का मतलब क्या है? दूसरी चीज़ ये ये ज़्यादा सजावट से थोड़ा सा बचा करो, थोड़ा सा सजावट के बारे में ध्यान रखो कि नहीं बस केवल और केवल आप इस तरीके से डब्बे बना सकते हैं, इस तरीके से चीज़ों को बना सकती है, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आप लोगों की चीज़ों को इस तरीके से भी रिप्रेजेंट करोगे तो वो भी आपका सही रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Current scenario, Central Factories Limited, Air India, Hill, Indian Petrol, ठीक है। Advantage, increase product, no political intention intrusions, okay, नहीं समझ में आया। Revenue generation, increase of increase economy. Disadvantage, lack of regulation, ठीक है। Decline in public interest, excise tax higher price will natural monopoly. Conclusion, it is it's good but not best for the everyone. When the price of the product increase, the general public will not be able to buy it. कोई बात नहीं श्वेता, पहला क्वेश्चन था तो मेहनत की है, लेकिन और ज़्यादा मेहनत को बेहतर करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा मेहनत पर काम करने की आवश्यकता है। जब तक आपकी मेहनत बेहतर नहीं होगी तब तक आप चीज़ों को बेहतर तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। तो ये थे आज के क्वेश्चंस। जिन बच्चों के क्वेश्चंस रह गए हो भाई मार करके याद दिला दिया करें, माफ़ी चाहता हूँ। आपस में हल्ला मत कीजिएगा, एक दूसरे से मेरी बुराई मत कीजिएगा कि सर ने हमारा क्वेश्चंस रिव्यू नहीं किया। मुझे जिन लोगों के क्वेश्चंस मिले मैंने रिव्यू कर दिए, जिन लोगों के क्वेश्चंस मुझ तक नहीं पहुंचे या जिन जिन लोगों के क्वेश्चंस मेरे पास तक नहीं आए तो मैं उनका रिव्यू नहीं कर पाया। भेज दीजिएगा, कल की क्लास में रिव्यू कर दूंगा। इन क्वेश्चंस को पहले कोशिश करा करें कि ग्यारह बजे दस बजे से पहले ही भेज दो, मतलब सुबह वाली क्लास से पहले ही, ताकि सुबह वाली क्लास के बाद मैं जस्ट आपको रिव्यू दे सकूं। तो इस क्लास के समापन की घोषणा करते हैं। खुश रहें, मुस्कुराते रहें और बेहतर करने की कोशिश करें। परफॉर्मेंस में सुधार है, कुछ बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं, कुछ बच्चों को और अभी अच्छा करना बाकी है। Thank you, thank you so much. जय हिंद।